आज का Face Pack चेहरे के डार्क स्पॉट्स को, दाग धब्बों को, लटकती हुई ढीली स्किन को टाइट बनाकर हमारी स्किन को जवां और सुंदर बनाए रखने में हमारी हेल्प करेगा। अगर आप भी यही चाहते हो कि आपकी स्किन लंबे समय तक यंग रहे, जवां रहे, आपकी एज तो बढ़े लेकिन आपकी स्किन की एज वहीं रुक जाए, तो इस Face Pack को मेरे साथ तैयार कर लीजिए। इसके रेगुलर इस्तेमाल से ये आपके चेहरे को बुढ़ापे से दूर रखेगा। आपके चेहरे के ऊपर रिंकल्स और फाइन लाइंस देरी से आएंगी। जैसे कि अगर आपकी एज 40 है, अगर आपने उस समय अपने फेस के ऊपर इसका इस्तेमाल शुरू कर दिया तो आपकी एज 45 हो जाएगी। जो 40 की एज में चेहरे के ऊपर साइन आते हैं वो नहीं आएंगे, वो आपको कम से कम 5 साल बाद में दिखाई देंगे। इतना बढ़िया Face Pack है ये। और ये आपके चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करके आपकी स्किन को ब्राइट बनाएगा, सनबर्न को ठीक करेगा, अनइवन स्किन को ठीक करने में आपकी हेल्प करेगा, नेचुरल तरीके से आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करके आपकी स्किन को मक्खन जैसी मुलायम बना देगा। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel Beauty With Nature By SUNITA SAINI में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। Face Pack लगाने से पहले अपने फेस को साफ़ कर लेते हैं। अपने फेस को साफ़ करने के लिए मैं ले रही हूँ आधा चम्मच दही, सिंपल दही है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच के करीब ग्लिसरीन। इससे हम अपने फेस को पहले साफ़ करेंगे और उसके बाद हम अपना Face Pack बनाएंगे। ठीक है जी फ्रेंड्स, अगर आप दही से अपने फेस को साफ़ नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पर दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हो या अपने किसी फेवरेट फेस वॉश से अपने फेस को वॉश कर सकते हो। लेकिन बस आपने इस बात का ध्यान रखना है कि Face Pack जब भी आपने लगाना है, फेस का साफ़ होना ज़रूरी है। फेस के जो पोर्स हैं वो खुले होने चाहिए। अगर हम खुले पोर्स के ऊपर अपना Face Pack लगाएंगे तो हमें हमारे Face Pack के अच्छे बेनिफिट मिलेंगे, लेकिन अगर हमने बंद पोर्स के ऊपर अपना Face Pack लगाया तो हमारे चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासे हो जाएंगे, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हो जाएंगे, हमारी स्किन खूबसूरत होने की बजाय और ज़्यादा ख़राब होने लग जाएगी। फिर आप मन में ये सोचोगे, अरे यार इस Face Pack ने तो मेरी स्किन और ज़्यादा ख़राब कर दी, इसका मतलब ये Face Pack मुझे सूट नहीं करता। हाँ, ये हो सकता है कि कोई इंग्रेडिएंट आपको सूट नहीं करता, वो तो आपको पता होगा कि कौन सा इंग्रेडिएंट आपको सूट करता है कौन सा नहीं। लेकिन अगर आपको वो सभी इंग्रेडिएंट सूट करते हैं जिसका आपने Face Pack बना-, बनाया है, उसके बावजूद भी अगर आपके चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासे निकल रहे हैं, इसका मतलब आपने Face Pack लगाने में कोई ना कोई गड़बड़ की है और, और रात को सोते समय आप अपनी स्किन की केयर करके नहीं सोते। ये छोटे-छोटे दो तीन चीज़ें हैं फ्रेंड्स, अगर आप इसको अपनी ज़िंदगी में अपना लोगे तो आपकी स्किन भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होने लग जाएगी। फ्रेंड्स, थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है लेकिन रिज़ल्ट डेफिनेटली मिलता ही मिलता है।
देखिए फ्रेंड्स, फेस साफ़ हो गया है। अब हम अपना Face Pack बनाएंगे। Face Pack बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक चम्मच के करीब बेसन। फ्रेंड्स, बेसन हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करके चेहरे के ऊपर ग्लो लेकर आता है। ये सनबर्न को भी ठीक करता है, ये एक्ने मुहासों को भी आने से रोकता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी ग्रीन टी का एक पाउच। फ्रेंड्स, अगर आपके पास खुली ग्रीन टी है तो आप आधा चम्मच के करीब ग्रीन टी ले सकते हो। ठीक है जी, ग्रीन टी भी हमारे चेहरे के ऊपर anti aging का काम करती है, हमारे चेहरे को बूढ़ा होने से बचाती है। ये हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है। फ्रेंड्स, आप इसको अपने फेस के ऊपर लगाओ भी और इसको पियो भी। ये वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छी होती है। हमने ये पूरा का पूरा पाउच इसमें ऐड कर लेना है अपने बेसन में। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कैप्सूल विटामिन ई ऑयल का। फ्रेंड्स, अगर आप विटामिन ई ऑयल नहीं लेना चाहते या आपके पास अभी नहीं है तो आप यहाँ पर बादाम का तेल ले लीजिए या नारियल का तेल ले लीजिए, कोई भी एक तेल ले लीजिए। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी ग्लिसरीन, चौथाई चम्मच के करीब हम इसमें ऐड करेंगे ग्लिसरीन। अगर आपको ग्लिसरीन सूट नहीं करती तो आप ग्लिसरीन की जगह हनी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दही। ठीक है जी, अगर आपको दही सूट नहीं करता तो आप इसकी पेस्ट को तैयार करने के लिए दूध ले सकते हो। अगर आपको दूध भी सूट नहीं करता तो आप गुलाब जल ले लीजिए। गुलाब जल भी नहीं लेना चाहते तो सादे पानी से इसको तैयार करके, फ्रेंड जब भी आपने इस Face Pack को लगाना है आधा घंटा पहले तैयार करके रख लीजिए, ताकि हमने जो इसमें ग्रीन टी ऐड की है वो अपनी सारी क्वालिटी दही में और बेसन में अच्छे तरीके से छोड़ पाए और हमें हमारे Face Pack के अच्छे बेनिफिट मिले। मैं तो आपको यहाँ बनाकर लगाकर तुरंत ही दिखा रही हूँ, लेकिन अगर आप इसके अच्छे रिज़ल्ट चाहते हो तो आप इसको आधा घंटा पहले बनाइए, उसके बाद यूज़ कीजिए। ठीक है जी, अब मैं इसको फेस पे ऊपर लगा लूँगी। anti aging से भरपूर ये Face Pack हमारे चेहरे की स्किन को बूढ़ा होने से बचाएगा। फ्रेंड्स, दही हमारी स्किन को बूढ़ा होने से बचाता है, यह चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करता है, स्किन को मॉइस्चराइज़ करता है और ग्लिसरीन भी हमारे स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज़ करती है। ये हमारे स्किन के बिल्कुल अंदर तक चली जाती है, वहाँ तक जो हमारी स्किन की निचली परत होती है वहाँ तक हमारी स्किन को नमी देती है, जिससे हमारी स्किन लंबे समय तक यंग रहती है। और जो हमने विटामिन ई का इस्तेमाल किया है, विटामिन ई भी anti aging से भरपूर है, चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करने के लिए बहुत बढ़िया वर्क करता है और ये हमारे चेहरे के ऊपर अगर pigmentation है तो उसको भी लाइट करने के लिए बहुत बढ़िया है। ये हमारे चेहरे के ऊपर एक गार्ड की तरह काम करता है। फ्रेंड्स, इस Face Pack को सभी यूज़ कर सकते हैं, चाहे किसी की स्किन ड्राई है, ऑयली है, जिस जैसी भी स्किन हो, ये हर स्किन टाइप के लिए अच्छा है। बट वो लोग ही इसका इस्तेमाल ना करें जिनको इस Face Pack में डाले गए किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है।
अगर आपको नहीं पता कि इस Face Pack में डाले गए किस इंग्रेडिएंट से आपको एलर्जी है, तो आप ऐसा कीजिए, थोड़ा सा Face Pack बना लीजिए और इसको फेस के ऊपर लगाकर चेक कीजिए। एक दो दिन लगाकर देख लीजिए, छोटे से एरिया पे जहाँ पर लगाकर देख लीजिए। आपने जहाँ पर ये Face Pack लगाया है, अगर वहाँ पर रेडनेस नहीं आती, ईचिंग नहीं होती या दाने नहीं निकलते, it means ये Face Pack आपको सूट करता है, आप इसको बेधड़क लगा सकते हो। ठीक है जी, देखिए मेरा भी Face Pack लग चुका है। अब मैं आपको मिलूंगी 10 मिनट के बाद। देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो गए हैं। अब हम अपने फेस को साफ़ करेंगे। बहुत ही प्यारे रिजल्ट आएंगे फ्रेंड्स, यूज़ ज़रूर करके देखिए। फ्रेंड्स, अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको इसका फाइनल रिज़ल्ट दिखाती हूँ। ये Face Pack anti aging के ऊपर तो वर्क करेगा, इसके साथ साथ ये हमारे चेहरे के ऊपर ग्लो लाएगा, चमक लाएगा। रिज़ल्ट आप देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा रिज़ल्ट आया है। अब टाइम अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपनी बनाई क्रीम ले रही हूँ। आप भी फेस को वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर किया कीजिए। देखिए रिज़ल्ट, बहुत ही प्यारे रिज़ल्ट हैं फ्रेंड्स। तो आप भी इस प्यारे से अमेजिंग से Face Pack को बनाएं, अपनी स्किन को खूबसूरत बनाएं, यंग रखें। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।